हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं सभी लोग? आज हम स्टूडियो में हमारा Marathi का चैप्टर 10 करेंगे जिसका नाम है पंडिता रमाबाई। तो ये चैप्टर मैं आपको hindi में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना, ठीक है। तो देखो ये जो चैप्टर है ये पंडिता रमाबाई के बारे में है। इन्होंने, अ, ये एक श-, मतलब समाज में बदलाव लाने का ये काम करते थे, ठीक है। इन्होंने जो और जो महिला रहती है तो उनके जीवन में बहुत कुछ रुकावटें थी, बहुत कुछ वो नहीं कर सकते थे। तो पंडिता रमाबाई ने वो सब चीज़ों से कैसे लड़ा और औरतों का जो, जो महिलाएँ रहती है उनको उनका हक कैसे दिलाया, वो इस चैप्टर में हमें बताया गया है, ठीक है। तो ये चैप्टर के राइटर कौन है, लेखक कौन है? डॉक्टर अनुपमा उजगरे, इन्होंने ये चैप्टर को लिखा है, इसके राइटर हैं। क्लियर? चलो स्टार्ट करते हैं। देखो आप देख सकते हो पिक्चर में ये है पंडिता रमाबाई। क्लियर? अब यहाँ पर क्या है, कोलकाता शहरात देशभक्त आनंद मोहन यांनी स्त्रीसाठी जी खास सभा बोलावली होती ती भारतातील स्त्री, स्त्रियांची पहली सभा होती। क्या बोल रहे हैं कि कोलकाता शहर में देशभक्त जो आनंद मोहन है, इन्होंने, अ, स्त्री लोग के लिए एक सभा रखी थी, खास सभा रखी थी, ठीक है। सभा मतलब बोल सकते हो जहां पर लोग इकट्ठा होते हैं, कुछ बातें होती है, वो रखी थी। और ये भारत की स्त्री लोग की पहली सभा थी, क्योंकि वो टाइम में, बहुत पुरानी टाइम की बात है, वो टाइम में, अ, स्त्री लोग की जो सभा ये सब होती नहीं थी, ठीक है। स्त्री लोग को इतना ज़्यादा अधिकार था नहीं वो टाइम पे। तो ये भारत की समझ लो सबसे पहली सभा थी स्त्री लोग, स्त्रियों की, ठीक है। पंडिता रमाबाईंना त्यावेळी बंगाली भाषा येत नव्हती। क्या बोल रहे हैं कि पंडिता रमाबाई जो है ये, इनको वो टाइम पे क्या था, बंगाली भाषा आती नहीं थी, क्योंकि ये कोलकाता में था। कोलकाता कहाँ पर, बंगाल, बंगाल में है। तो जो बंगाल है इनको बंगाली आती नहीं थी। तो म्हणून त्यांनी माय बोली, माय बोलीसारखा सराव असलेल्या संस्कृत भाषेतून भाषण केले। क्या बोल रहे हैं, इस कारण उन्होंने अपनी माय बोलीसारखा मतलब कि अपने मदर टंग में सारा अपना भाषण जो है संस्कृत में पूरा पूरा भाषण उन्होंने दिया, ठीक है। आगे क्या है, बंगालीतून त्याचा अनुवाद त्यावेळी करण्यात आला। क्या बोल रहे हैं यहां पर देखो, अनुवाद मतलब क्या होता है, ट्रांसलेशन, ठीक है, ट्रांसलेट करना। तो यहां पर क्या बोले कि जो पंडिता रमाबाई थी वो तो अपने मदर टंग मतलब संस्कृत में भाषण दे रही थी, लेकिन वहां पर उसी टाइम बंगाली भाषा में उसका ट्रांसलेशन किया जा रहा था ताकि सभा में सा-, आई सारी स्त्रियों को उनकी बात समझ में आए, ठीक है। बंगाली भाषा में कोई खड़ा होकर साथ साथ में ट्रांसलेशन कर रहा था, बता रहा था। अब आगे क्या है, स्त्रियांची पहली सभा, पहली स्त्री वक्ता व सादर करण्यात आलेला पहिलाच मौखिक अनुवाद ही त्या सभेची वैशिष्ट्य ठरली। देखो यहाँ पर आ, ये सभा आपको मालूम है जो मैंने आपको बताया, मीटिंग टाइप रहता है जहाँ पे बहुत सारे लोग जमा होते हैं, बातें होती है, ठीक है। आ, पहली स्त्री वक्ता मतलब कि वक्ता मतलब स्पीकर, बोलने वाला, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, सादर करण्यात आलेला पहिलाच मौखिक अनुवाद, मतलब कि ऑन द स्पॉट कोई ओरल ट्रांसलेशन होना, जैसे कि ये मर, ये अपना संस्कृत में बोल रही थी और इनका ट्रांसलेशन ऑन द स्पॉट क्या हो रहा था, बंगाल भाषा में हो रहा था, ये पहली बार हो रहा था। वैशिष्ट्य ठरली मतलब कि क्वालिटीज। अब देखो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो सभा थी इसकी क्वालिटीज क्या थी, ये स्त्री की पहली सभा थी स्त्रियों के लिए, और ये पहली स्त्री स्पीकर थी हमारे भारत में, ठीक है, ये दूसरी क्वालिटी होगी। और एक और क्वालिटी क्या थी सभा की, कि यहाँ पर on the spot oral translation हो रहा था, जो ये संस्कृत में बोल रही थी उसको आ, बोला जा रहा था बंगाल, बंगाली में, ठीक है, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, स्त्रीला शिक्षणापासून वंचित ठेवले जात असताना एक परप्रांतातील परभाषक स्त्री महाभारतकालीन संदर्भ देऊन स्त्रियांच्या सभेत प्रबोधन करते, ही घटना फार आगळी वेगळी होती। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं देखो कि उस समय में जब स्त्री लोग को, जब स्त्रियों को शिक्षा से वंचित किया जाता था, मतलब डिप्राइव किया जाता था, मतलब उनको पढ़ने लिखने का हक नहीं दिया जाता था, उनका राइट नहीं था, उस समय में एक पर प्रांत मतलब कि एक दूसरे स्टेट की, पर मतलब दूसरे प्रांत मतलब स्टेट, दूसरे स्टेट की परभाषक, दूसरी भाषा बोलने वाली स्त्री वहां पर महाभारत के समय का संदर्भ मतलब रेफरेंस लेके उन्हें बता रही थी कि स्त्री वो टाइम पे क्या-क्या काम करते थे, आप भी कर सकते हो। ये घटना जो ये सब रमाबाई बता रहे थे, पंडिता रमाबाई, ये घटना बहुत ही अजीबोगरीब थी। क्यों? क्योंकि उस समय में स्त्रियों को इतना आ, कोई राइट नहीं था, लेकिन फिर भी एक सभा हुई जिसमें एक दूसरे स्टेट की दूसरी भाषा बोलने वाली एक स्त्री लोगों वहां पे आई हुई स्त्रियों को आ, हौसला दे रहे थे, उनका और ज़्यादा उन्हें क्या कर इंकरेज कर रहे थे ये सब चीज़ों में कि हमें आगे बढ़ना चाहिए, कैसे महाभारत के समय में औरतें आगे रहती थी हर काम में, ठीक है। तो ये एक अजीबोगरीब घटना थी, वो टाइम पे ऐसा होता नहीं था, बहुत हिम्मत वाला काम था। चलो अभी आगे चलते हैं। अभी आगे आपको बोल रहे हैं देखो, आई वडील व बंधू यांच्या निधनानंतर एकटे जगणे किती कठीण आहे हे अनुभव हे अनुभवल्यावर रमाबाईने विवाह करण्याचे ठरवले। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि मम्मी डैडी और भाई, बंधु मतलब भाई, इनका निधन हो जाने के बाद, मतलब इनके गुजर जाने के बाद दुनिया में रहना कितना मुश्किल है, अकेलापन उनको कितना लगने लगा था। इसके लिए ये अनुभव करने के बाद रमाबाई ने विवाह करने का, शादी करने का उन्होंने फैसला लिया। अतिशय विद्वान वकील म्हणून ख्याती असलेल्या बिपिन बिहारी मेधावी यांच्याशी त्या रीतसर विवाहबद्ध झाला। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर तो यहाँ पर भी बोल रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा विद्वान, मतलब बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल वकील, लॉयर और बहुत ही ज़्यादा फेमस जो वकील है उनका नाम क्या है? बिपिन बिहारी मेधावी। इनसे पंडिता रमाबाई का रीतसार मतलब रीत रिवाज के साथ इनका विवाह हुआ। क्या हुआ? शादी हुई इनके साथ, ठीक है। त्यावेळी त्यांचे वय बावीस वर्षांचे म्हणजे त्यावेळच्या रूढां रूढींच्या दृष्टीने फारच वाढलेले होते। क्या बोल रहे कि उस समय पंडिता रमाबाई जो थे उनकी जो वय मतलब जो उम्र थी, जो उनकी एज थी वो बाईस वर्ष थी। और उस समय के रूढ़ींच्या मतलब रीति रिवाज से, उस समय के रीति रिवाज के हिसाब से, उस समय के नज़र, उस समय के जो लोग थे उनकी दृष्टि में ये जो इनकी उम्र थी 22 साल की, की उम्र में शादी, ये बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि पहले क्या होता था, बाल विवाह होता था, कम उम्र में सबकी शादी हो जाती थी। तो उन्होंने 22 की एज में किया था शादी, तो ये उस समय के हिसाब से बहुत ज़्यादा एज में उनकी शादी हुई थी, ठीक है। अब आगे क्या है, विवाहानंतर दोन वर्षांच्या आतच बिपिन बाबूंचे निधन झाले। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि शादी होने के दो साल बाद ही क्या हुआ, जो बिपिन बाबू है इनका निधन हो गया, इनका क्या हो गया, ये गुजर गए। तो देखो जो पंडिता रमाबाई थी बहुत मुश्किलों से उन्होंने अपना जीवन गुजारा था। क्या हुआ था इनका, पहले तो इनके मम्मी डैडी भाई का सबका क्या हो गया, निधन हो गया था। फिर बाद में जैसी शादी हुई तो जो बिपिन बाबू थे उनका भी दो साल बाद निधन हो गया, ठीक है। अब आगे क्या है, महाराष्ट्रातील सुधारकांच्या विनंतीवरून रमाबाई आपल्या तान्ह्या मुलीला घेऊन पुण्यात आल्या। क्या बोले, देखो सुधारकांच्या मतलब क्या, जो सोशल वर्कर होते हैं, विनंती मतलब रिक्वेस्ट, तान्ह्या मुलीला, तान्ह्या मतलब छोटी, मुलीला मतलब बच्ची, ठीक है, छोटी बेटी आप बोल सकते हो। पुणे एक पुणे एक जगह है महाराष्ट्र में, ठीक है। तो क्या बोले कि महाराष्ट्र में जो सोशल वर्कर थे उनके रिक्वेस्ट पर जो रमाबाई है वो अपनी छोटी बेटी को लेकर पुणे आ गई। अब आगे क्या है, त्यांचे पहिले व्याख्यान न्यायमूर्ती रानडे यांच्या घरी झाले। देखो यहाँ पर व्याख्यान मतलब आप बोल सकते हो स्पीच, भाषण, न्यायमूर्ति रानडे मतलब आप बोल सकते हो जज। क्या बोले, इनका जो पहला भाषण, पहली स्पीच थी जो न्यायमूर्ति रानडे है इनके कहाँ पर हुआ, इनके घर पर हुआ, ठीक है। अब आगे क्या है, देखो यहाँ पर तिथेच प्रत्येक आठवड्यात एकेका घरी त्यांचे व्याख्यान व्हावे असे ठरले। देखो यहाँ पर प्रत्येक मतलब हर एक आठवड आठवड्यात मतलब कि आप बोल सकते हो वीकली, ठीक है, हफ्ता आप बोल सकते हो हफ्ते में, एक एक का मतलब ए, हर एक के एक एक के, ठीक है। व्याख्यान मतलब आपको बताया स्पीच या भाषण। तो क्या बोले कि वहाँ पर ये डिसाइड हुआ कि इनका जो भाषण है वो हर हफ्ते एक एक के घर पर होगा, मतलब अलग अलग लोगों के घर पर होगा।
अब देखो आगे क्या है आपको, बाई माणूस बोलते तरी कशी हे पाहण्याची उत्कंठा प्रत्येक पुरुष पुरुषाला लागली होती। देखो वो समय में कैसे था, जो महिला लोग थे, बहुत पुराने समय की बात है ना, तो वो टाइम पे महिला लोग स्पीच नहीं देते थे, भाषण नहीं देते थे। तो बाई मतलब कि जो महिला रहती है वो बोलती कैसे है, भाषण कैसे देती है, ये देखने का उत्कंठा मतलब कि आप उसके क्यूरियोसिटी हर एक पुरुष में, मतलब हर एक मैन में, ये हर एक पुरुष में थी, इसलिए वो लोग देखने आते थे। अब देखो आगे क्या है, व्याख्यानाला येणाऱ्याने आपल्यासोबत घरातल्या एक स्त्री आणल्याशिवाय प्रवेश मिळणार नाही अशी पंडिताबाईंच्या व्याख्यानाच्या निमंत्रण पत्रिकेत एक अटच घातलेली असे। अशी आठवण आपल्या सासऱ्याबरोबर सभेला गे गेलेल्या काशीबाई कानिटकरांनी लिहून ठेवली आहे। क्या बोल रहे हैं देखो यहाँ पर पहले मैं आपको सबको मीनिंग बता देता हूँ। व्याख्यान मतलब क्या होता है, भाषण, स्पीच। येणाऱ्याने मतलब कि आने वाला, आपल्यासोबत मतलब अपने साथ, घरात मतलब आपको मालूम घर से, स्त्री मतलब महिला, प्रवेश मिळणार नहीं मतलब एंट्री नहीं मिलेगी। व्याख्यानांच्या निमंत्रण पत्रिकेत मतलब होता है इनविटेशन कार्ड, अटच मतलब कि कंडीशन आप बोल सकते हो। अशी आठवण मतलब ऐसी बात आप बोल सकते हो, सासऱ्याबरोबर मतलब अपने अपने आप बोल सकते हो ससुर आप बोल सकते हो, ठीक है। सभा मतलब जहाँ से जहाँ पे भाषण हो रहा था वो, ठीक है, सभेला। काशीबाई ये नाम है एक महिला का। का कानिटकरानी मतलब आप बोल सकते हो कि एक कोई नोटबुक बोल सकते हो जिसमें नोट डाउन किया हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप बोल क्या रहे हैं देखो कि उस जो सभा थी जहाँ पे भाषण हो रहा था वहां पे आने वाले हर एक व्यक्ति को अपने घर से एक स्त्री को साथ में लाना है, तभी प्रवेश मिलेगा, तभी एंट्री मिलेगी। ऐसा पंडित जो पंडिता रमाबाई है, इनके जो इनका जो भाषण था उसका जो एंट्री कार्ड था वही समझ लो एक जो निमंत्रण पत्रिका था, मतलब एंट्री जो कार्ड है, जो कंडीशन है, वही एक कंडीशन थी, आपको घर से एक महिला को साथ में लेके आना तभी एंट्री मिलेगी। अब ऐसी बात हमें मालूम कहाँ से पड़ी, वो समय में अपने ससुर के साथ सभा में गई हुई एक महिला कौन है, काशीबाई, इन्होंने अपनी नोटबुक में ये नोट डाउन किया था, ये लिखा था कि ऐसी कंडीशन थी इनके पंडित रमाबाई के सभा में जाने के लिए, इससे हमें मालूम पड़ा, ठीक है। अब आगे चलते हैं, क्या है देखो यहाँ पर, स्त्रियांनी शिकले वा शिकवले पाहिजे, त्यासाठी आपल्या मातृभाषेचे अचूक ज्ञान प्राप्त केले पाहिजे। क्या यहाँ पर बोले कि जो स्त्री होती है उनको सीखना चाहिए और सिखाना चाहिए। तो इसके लिए क्या हमें करना पड़ेगा, उनको उनकी मातृभाषा में, उनकी मदर टंग में हमें अचूक ज्ञान मतलब बहुत ज़्यादा एजुकेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। शिक्षिका म्हणून उभ्या राहण्यासाठी स्त्रियांना प्रोत्साहन म्हणून शिष्यवृत्त्या दिल्या पाहिजेत।
अशी शिफारस त्यांनी हंटर कमीशनकडे केली। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि जो महिला है, जो पंडित रमाबाई थी, पंडिता रमाबाई, उन्होंने अपने भाषण में बोला कि हमें अगर जो महिला है उनको पढ़ाने के लिए प्रोत्साहन मतलब कि इंकरेज करना है तो हमें उन्हें शिष्यवृत्तियाँ मतलब कि स्कॉलरशिप देना चाहिए। स्कॉलरशिप क्या मतलब कि उनके पढ़ने का खर्चा हमें कुछ उठाना चाहिए, कुछ पैसे देना चाहिए, तो वो इंकरेज होंगे, ठीक है। क्योंकि देखो पहले के समय महिला जो महिलाएं थी उन पर कोई पैसा इतना लगाता नहीं था उनकी पढ़ाई लिखाई पर, तो पंडित रा, पंडिता रमाबाई बोल रहे थे कि हमें उनको स्कॉलरशिप देना चाहिए। अशी शिफारस त्यांनी हंटर कमीशनकडे केली। ऐसी शिफारस उन्होंने हंटर कमीशन को किया, ठीक है, जो समाज की मदद करते। अब आगे क्या है देखो आपको, अनाथ, अपंग, विधवा अशा स्त्रियांची सेवा करून त्याने स्वावलंबी जीवन जगता यावे यासाठी कार्य करण्याचा आपला निश्चय रमाबाईंनी पुणे, मुंबई, अहमदाबाद इथल्या पुढाऱ्यांना व धनवा धनवानांना कळवला। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं? अनाथ मतलब ऑर्फन, अपंग मतलब आप बोल सकते हो अपाहिज, विधवा मतलब विडो, ठीक है। क्या बोल रहे तो यहाँ पर कि जो अनाथ थे, जो अपाहिज थे, जो विडो मतलब जो विधवा औरतें थी, ये इन सब स्त्रियों की, इन सब महिलाओं की सेवा करने के लिए और उन्हें स्वावलंबी मतलब इंडिपेंडेंट बनाने के लिए उन्होंने अपने क्या किया, अपने पूरे जीवन काम किया। और ये काम उन्होंने कहाँ कहाँ लेकर गए, पंडिता रमाबाई ने पुणे में किया, उन्होंने मुंबई में, अहमदाबाद में। और यहाँ पर उन्होंने क्या किया, ये सब जगहों के जो भी लीडर्स थे, पुढाऱ्यांना मतलब जो लीडर्स थे, नेता थे उनको, और जो धनवान आना जो वहाँ के वेल्दी लोग थे, अमीर लोग थे, इन लोगों को इसके बारे में समझाया, ठीक है, कि हमें कैसे जो ये अनाथ, अपंग, विधवा जो स्त्रियाँ हैं, स्त्री हैं, इनकी कैसे हेल्प करनी चाहिए, इनको कैसे स्वावलंबी बनाना चाहिए, ये सब इन लोगों को भी समझाया मुंबई, पुणे, अहमदाबाद ये सब जगह जाकर रमाबाई ने। अब आगे देखते क्या है। पण अशा कार्याची समाजाला काही गरज आहे हा विचारच काहींना पटला नहीं। क्या देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, क्योंकि पहले के समय में लोग चाहते नहीं थे महिलाएं पढ़े, सिर्फ घर में काम करे और कुछ नहीं करे। तो इसके लिए जब पंडिता रमाबाई लोगों को ये बात बता रही थी कि हमें उन्हें शिक्षित करना चाहिए जो महिलाएं, जो स्त्री है वो टाइम की, तो ये समय पे जब लोग ये बात सुने तो उनको ऐसा लगे कि ऐसे काम की ऐसे ज़रूरत है क्या, ऐसा लोगों को समझ नहीं रहा था क्या इसकी ज़रूरत है, ऐसा लोगों का विचार था, ठीक है। वो समय का लोग सोच रहे थे जो पंडिता रमाबाई कर रहे हैं क्या इसकी ज़रूरत भी है, ठीक है। एक उदार गृहस्थाने दहा हजार रुपये देऊन त्या रकमेत रमाबाईने त्यांची चाळीस हजार रुपयांत होणारे काम करून दाखवावे अशी अट अशी अट घातली। क्या यहाँ पर बोल रहे देखो, क्योंकि लोगों को पसंद नहीं था जो पंडिता रमाबाई कर रही थी महिलाओं के लिए, तो कोई पैसा वैसा भी उतना देता नहीं था, लेकिन कुछ लोग देते थे। तो उसमें से भी देखो एक ऐसा इंसान था जिसने पंडिता रमाबाई को दस हजार रुपये दिए, ठीक है, उस काम के लिए, महिलाओं के वेलफेयर के लिए। लेकिन एक कंडीशन रखी कि पंडिता रमाबाई इस दस हजार रुपये से चालीस हजार रुपये का काम करके दिखाए, ठीक है, ऐसी उसने शर्त रखी, अट घातली। ओके, अब आगे देखते हैं क्या है।
यहाँ पर देखो, मला भारतातील सर्व स्त्रिया सारख्या आहेत। क्या बोल रहे कि अब पंडिता रमाबाई बोल रही है कि मुझे भारत की हर एक स्त्री जो है वो प्यारी है, ठीक है, वो मेरी अपनी है। जेथपर्यंत माझ्या शरीरात रक्ताचा एक बिंदू मात्र आहे तेथपर्यंत आपल्या स्त्री जातीचे कल्याण व सुधारणा करण्याच्या कामापासून मी पराङ्मुख होणार नाही। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं? अब देखो पंडिता रमाबाई बोल रही है कि जब तक मेरे शरीर में खून का एक बूंद रहेगा तब तक मैं महिलाओं की, स्त्री के वेलफेयर के लिए, भलाई के लिए, उनके लाइफ को और अच्छा बनाने के लिए काम करने से पीछे नहीं हटूंगी। पराङ्मुख होणार है मतलब पीछे हटना। तो क्या बोल रही है, मैं पीछे नहीं हटूंगी, पराङ्मुख होणार नहीं। बोले जब तक मेरे शरीर में एक बूंद का भी, एक खून का एक बूंद भी रहेगा तब तक मैं इनके भलाई के काम से पीछे नहीं हटूंगी। क्लियर? अब आगे चलते हैं। स्त्री जातीची सुधारणा करण्याचे व्रत मी धारण केले आहे। क्या बोल रही है अभी वो कि स्त्री जाति जो है इनको वेलफेयर के लिए, इनके सुधार के लिए मैंने क्या किया है, एक निश्चय किया है अपने लाइफ में कि मैं ये करती रहूंगी आखिरी तक। रमाबाईंच्या हा उद्गारावरून त्यांना एकूणच स्त्री जातीविषयी किती अपार प्रेम आहे आणि त्यांचे दुःख दूर करण्याविषयी किती तळमळ होती हे दिसून येते। क्या बोल रहे हैं कि जो पंडिता रमाबाई है उनकी इस बात से, जो ये बात बोली, इससे हमें मालूम पड़ता है कि वो स्त्री जाति के से कितना प्यार करती है, कितना प्रेम करती है और उनका दुख दूर करने के लिए वो कितनी, आप बोल सकते हो, मतलब कितनी उत्सुक है, मतलब कितनी पैशनेट है वो इसके लिए, स्त्रियों के लिए वेलफेयर के काम करने के लिए। ठीक है, अब देखो आगे क्या है, रमाबाईंची कन्या मनोरमा प्रदेश प्र, परदेशातून ब्रेल लिपी शिकून आल्यामुळे अंध स्त्रियांच्याही शिक्षणाची सोय झाली। क्या बोले यहाँ पर कि जो रमाबाई थी, इनकी जो बेटी थी मनोरमा, ये प्रदेश जाके मतलब बाहर देश जाके ब्रेल लिपि, मतलब कि जो अंधे लोग नहीं पढ़ते हैं टच करके शब्द को, तो उसको ब्रेल बोलते हैं, ठीक है, वो वाली भाषा उनकी बेटी सीख कर आई थी बाहर से। तो इससे क्या हुआ, उनको जो अन, जो स्त्रियां अंधी थी, जो देख नहीं सकती थी, उनको भी सिखाने का एक तरीका मिल गया। ठीक है, अब आगे क्या है, अब यहाँ पर आगे आपको बोल रहे हैं कि पंडिता रमाबाई ने मुक्ति मिशन की स्थापना के लिए। यहाँ पर बोले कि जो पंडिता रमाबाई थे उन्होंने मुक्ति मिशन इसकी भी स्थापना की। देखो मुक्ति मिशन मतलब क्या, कोई चीज से मुक्ति पाना। तो इसमें क्या है, यहाँ पर पंडिता रमाबाई औरतों को जो समाज की बुराइयों से है, जो समाज उन्हें रोक के रखता है, उससे उन्हें वो मुक्ति दिलाएंगे। तो इसके लिए मुक्ति मिशन एक शुरू किया। मुक्ति मिशनमध्ये जुजबी शिक्षण देऊन मुलींना स्वावलंबी करत असतानाच रमाबाईने एक एक लहान उद्योग व्यवसाय सुरू केले। क्या बोल रहे हैं कि जो मुक्ति मिशन था इसमें पंडिता रमाबाई ने जुजबी शिक्षण मतलब कि बेसिक एजुकेशन जो मुलींना मतलब जो लड़कियां थी, जो बच्ची थी, उनको दिया ताकि वो स्वावलंबी बने, मतलब कि वो इंडिपेंडेंट बने, ठीक है। और उन्होंने क्या किया इसके साथ साथ आ, उन, उन्हें छोटे मोटे लहान उद्योग व्यवसाय शुरू किए, उनके लिए छोटे छोटे बिजनेस भी शुरू किए, उनको छोटा छोटा बिजनेस भी करना सिखाया। क्लियर हो गया? चलो आगे चलते हैं। तो अभी देखो कौन कौन से टाइप का बिजनेस उन्होंने सिखाया था स्त्रियों को, वो यहाँ पर बताया है। क्या है देखो सबसे पहले यहाँ पर केळीच्या सोपट्यापासून टोपल्या बनवणे। क्या बोल रहे हैं उन्होंने, बनाना लीव्स जो रहती है उससे कैसे बास्केट बनाना है वो सिखाया। और आगे का वखाच्या दोऱ्या विणणे, जूट की कैसे डोरी बनाना है, कैसे धागा बनाना है। वेताच्या खुर्च्या विणणे और बेड से कैसे कुर्सी बनाना है। लेस स्वेटर मोजे विणणे। और क्या बताया उन्होंने कि कैसे लेस स्वेटर और मोजे कैसे बिनते हैं, कैसे बनाते हैं, ठीक है। आगे क्या है, गाय बैलांच्या खिल्लार, और उन्होंने गाय बैल का कैसे पोषण करना है, पालन करना है वो सिखाया। शेळ्या मेंढ्यांची चरणी, शेळ्या मतलब गोट, मेंढ्या मतलब शीप, मतलब कि गोट जो बकरी और जो शीप होती है उनको कैसे पालना पोसना है वो सिखाया। मशीन म्हशींचा गोठा मतलब कि भैंस का तबेला कैसे बनाना है, कैसे संभालना है वो सिखाया। दूध दूध दुहते और उस तबेले में जो भैंस रहती है उनसे कैसे दूध निकालना है, कैसे दही निकालना है वो सिखाया। फिर आगे क्या है, कुक्कुट पालन मतलब कि जो मुर्गियां रहती है, पोल्ट्री फार्म जो रहता है उसको कैसे संभालना है, उसको कैसे बनाना है। सांडपाणी मैल्यापासून खत, देखो सांडपानी मतलब क्या होता है, सीवेज, मैला पानी मतलब गंदा पानी, तो इससे कैसे खत बनाना है, कैसे मैन्योर, कैसे खाद बनाना है वो सिखाया। भांड्यावर नावे घालणे मतलब कि बर्तन पर नाम लिखना। भांड्यांना कलई करणे, बर्तन पर क्या करना, कोटिंग करना, कलर ये सब की, ठीक है। हातमागावर कापड सतरंजा विणणे, क्या बोले कि जो हाथ मागावर मतलब कि जो हैंडलूम होता है, और देखो कापड़ सतरंजा मतलब कि कपड़े पर जो बुनाई करते हैं वो सिखाया। आगे क्या है, घाण्यावर तेल काढणे, देखो घाण्यावर मतलब कि जो बैल नहीं घूमते हैं और उसमें से तेल निकलता है वो सिखाया, वो टाइम पे ऐसा बहुत होता था, ठीक है। अब आगे क्या है, छापखान्यातील टाइप टाइप जुळणे सोडणे, और उन्होंने क्या सिखाया कि छापखान्यातील मतलब क्या होता है, प्रिंटिंग प्रेस, तो उसमें पहले कैसे प्रिंटिंग प्रेस में पहले वर्ड्स ना बिठाए जाते थे प्रिंट करने के लिए, एक एक वर्ड बिठाए जाते थे, तो वो भी उन्होंने सिखाया कि प्रिंटिंग प्रेस में वो कैसे वर्ड्स बिठाए जाते हैं। चित्र छापने, चित्र कैसे छापना है वो सिखाया। कागज मोड़ने, पुस्तक बांधने, कागज को मोड़ कर फोल्ड करके कैसे पुस्तक बनाना है वो भी उन्होंने सिखाया उनको, ठीक है। और क्या है आगे, दवाखाना चालवणे, और दवाखाना कैसे चलाना है मतलब उसे मेडिकल स्टोर कैसे चलाना है वो भी सिखाया। धोबी काम और जो कपड़े धोने ये सब का काम भी उन्होंने सिखाया। ऐसे कितीतरी प्रकारचे उद्योग स्त्री स्त्रिया करत, ऐसे कितने न जाने कितने टाइप के उन्होंने छोटे छोटे बिजनेस स्त्रियों को सिखाया वो टाइम पर, ठीक है। अब आगे चलते हैं। ही त्या काळी फारच नवलाईची गोष्ट ठरली। क्या पर बोल रहे हैं, आगे आपको है देखो यहाँ पर अडीच हजार लोक बसू शकतील असे प्रार्थना मंदिर चर्च बांधताना काटकसर म्हणून रमाबाईंनी त्याचा आराखडा स्वतःचा तयार केला आणि डोक्यावर विटांचे घमेले वाहून बांधकामाला हातभारही लावला। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं देखो, अब और जो पंडिता रमाबाई है उनकी और भी क्वालिटीज बता रहे हैं कि पंडिता रमाबाई ने एक प्रार्थना मंदिर मतलब एक मंदिर बनाया जहां पर अड़ीच हजार मतलब कि मतलब ढाई हजार लोग, जो प्रार्थना मंदिर उन्होंने जो प्रेयर हॉल बनाया वहां पर ढाई हजार लोग बैठ सकते थे। लेकिन क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि बांधताना काटकसर मतलब कि रमाबाई जो थे वो पैसा बचाने के लिए उन्होंने क्या किया, वो जो प्रार्थना मंदिर था उन उसका आर आराखड़ा मतलब कि उसका डिजाइन उन्होंने स्वतः के तैयार किया, मतलब खुद उन्होंने उसका डिजाइन किया था। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने सर पर ईंट उठाकर उस मंदिर को बनाने का, उस प्रार्थना हॉल को बनाने का काम भी अपने हाथ से किया, ठीक है। उन्होंने पैसा बचाने के लिए ये सब किया। जो डिजाइन लोग डिजाइनर से कराते हैं तो वो समय भी ऐसे होते थे छोटे मोटे डिजाइनर, उनसे ना करा के खुद इन्होंने डिजाइन किया और अपने सर पर ईंट रख के उसके उसको बनाने में भी अपना हाथ बटाया, ठीक है। अब आगे क्या है, कुठलेही काम करण्यात त्यांनी कधीच कमीपणा मना मानला नहीं। यहाँ पर ही बोल रहे हैं आपको कि जो पंडिता रमाबाई थी वो काम करने से कभी भी उनको कमी पड़ा नहीं लगा, उन्हें कभी भी ऐसा नहीं लगा कि मैं बहुत ज़्यादा काम कर रही हूँ, ठीक है। उन्होंने हमेशा मेहनत से काम किया। श्रम प्रतिष्ठेचा धडा त्यांनी आपल्या कृतीतून आश्रमातील मुलींना नेहमीच दिले। क्या बोल रहे हैं कि श्रम प्रतिष्ठा मतलब कि अपनी जो मेहनत, उनकी जो मेहनत थी, ठीक है, जो उनका काम था, उससे उन्होंने क्या किया, एग्जाम्पल मतलब प्रैक्टिकली काम करके उस आश्रम में जो वहाँ की बच्चियाँ थी, जो वहाँ की मुली मुलीना मतलब कि जो वहाँ की छोटी बच्चियाँ थी, उनको एक एग्जाम्पल सेट किया। वो उनसे क्या होते थे, प्रेरित होते थे, ठीक है, एंकरेज होते थे, क्योंकि वो काम करके दिखाते, उतनी मेहनत करते थे, तो उससे वहाँ के जो बच्चे थे वो भी उनसे प्रे, प्रेरित होते थे, इंकरेज होते थे। रमाबाईंचे आयुष्य म्हणजे सर संघर्षाची आणि संकटांची एक दीर्घ साखळी होती। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो रमाबाई थी, जो पंडिता रमाबाई थी, इनका जो पूरा जीवन था वो संघर्षों से भरा हुआ था और संकटों से भरा हुआ था, ठीक है। मतलब कि एक तरीके से संघर्ष और संकट का एक दीर्घ साखड़ी होती है, एक लंबी चेन थी इनके जीवन में, ठीक है, इनका पूरा जीवन। पण त्या खचल्या नाहीत, लेकिन उससे उन्हें कोई फर्क पड़ा नहीं, उस, उस, उससे उन्हें कोई ज़्यादा असर हुआ नहीं। स्त्रीचा एक व्यक्ती म्हणून विचार आणि विकास करू पाहणाऱ्या पंडिता रमाबाई हा ह्या सहस्त्रकातील एकमेव कर्मयोगिनी व सत्यशील साध्वी होत्या। क्या यहाँ पर बोले कि पंडिता रमाबाई औरत को एक इंसान जैसा देखने के लिए, उनको आगे बढ़ते देखने के लिए पंडिता रमाबाई जो थे वो सह सहस्त्रकातील मतलब कि मिलेनियम आप बोल सकते हो, ठीक है, मतलब एक हजार साल आप ऐसा बोल सकते हो, ओके।
और एकमेव मतलब एक अकेली, कर्मयोगिनी मतलब काम करने वाली, सत्यशील मतलब सच्चाई की राह पर चलने वाली, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो पंडिता रमाबाई थी वो महिलाओं को एक इंसान जैसा देखने के लिए, उनका विकास होते हुए देखने के लिए, उन्होंने, उन्होंने वो एक ऐसे अकेली महिला थी जो ये पूरे मिलेनियम में, मतलब पूरे ये अब बोल सकते हो हज़ार साल में उनके जैसा एक अकेला काम करने वाला सच्चा इंसान ये, ये थे, ठीक है। ये अकेले थे ऐसे। औरतों के लिए इतना ज़्यादा किसी ने संघर्ष, किसी ने संकट नहीं उठाया जितना इन्होंने किया, ठीक है। अब आगे आपको क्या है, त्या अशा सूर्यकन्या होत्या ज्यांच्या नशिबी स्वतःच्या ताजामुळे आयुष्यात होरपळणे आले, पण त्यांनी अनेक वाळवंटी आयुष्यांचे नंदनवन करत कित्येक काळोखी आयुष्य उजळून टाकली। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि ये एक ऐसी सूर्य कन्या थी, आप बोलते हो सूरज की बेटी थी, जिनका नसीब मतलब कि जिनका खुद का नसीब परेशानियों से भरा हुआ था, पूरा जीवन एकदम उनका, अ, अं-, अंधेरे से भरा हुआ था आप बोल रहे हो, लेकिन उन्होंने अनेक वाळवंटी आयुष्यांचे, मतलब कि वाळवंटी मतलब एकदम डेजर्टेड रेगिस्तान जैसा, मतलब जिसका जीवन एकदम डेजर्टेड हो, रेगिस्तान जैसा हो, उनके जीवन में नंदनवन हरा भरा, आप बोलते हो हरियाली ला दिए। और कितनों के जो जीवन मतलब कि एकदम डा-, काड़ों के मतलब डार्क थे, उनके जीवन में आयुष्य उज-, उजड़ून टाकली, उनके जीवन में क्या किया, जिनका जीवन डार्क था उनके जीवन में एक नई रोशनी लाया। तो इन्होंने इतनी हेल्प महिलाओं की किया, इतने अच्छे काम किए समाज में वुमेन्स महिलाओं के अपलिफ्टमेंट के लिए। तो इनके ये सारे काम हैं जो हमने अभी देखे हैं, ठीक है। आई होप आपको चैप्टर अच्छे से समझा होगा, आप इसको अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो। अभी अगले वीडियो में आपको इसके क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपकी वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.